प्रधान मंतरी के बयान के बाद उनिफॉर्म सिविल कोड पर सियासत तेज हो गई है इस वक्त हम लोग जामा मस्जिद इलाके में हैं और यहां आम मुसल्मानों से पूछेंगे कि आखिर वो क्या सोचते हैं उनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में एक देश एक कानून के बार कानून के बारे में सुना होगा प्रधान मंतरी नरेन मोदी कह रहे हैं कि युनिफॉर्म सिविल कोड आप लोग को पता है सर सुना तो है लेकिन अभी उसकी हमें जानकारी नहीं है किसके लिए ला रहा है उस वह हमारे लिए अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा वो तो ज अद्स fetopeясरी में नन मुस्लिम्स के लिए तो इसकी अभी हमें कोई जानकारी है नहीं अब आरू आजकर सब समझधार हो चूके है पढ़े लिए लोग हो गएँ पहले होती जहलत लेकिन अभी लेकिन कुछ हमारे जो मुस्लिम लौ होता है शरीया कानून उसके अंदर हम अपने आप भी चाहते वे जो हैं फिर बदल नहीं कर सकते हैं अगर गॉर्मिन्ट चाहीगी कि उसको बिल्कु खतम कर दें तो उसका तो हम विरोध करेंगे जी क्यूंकि हमारा कुछ शरीया कानून ऐसा हो पर रहे जी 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 जुद्धार मीट है हमारा आपका नम अन। हमनसीम अपन नसीम भाइ आपको पता है उनि फॉर्म सिविल कोड़ के बार एतिके बारे में 2009 जानकारी नहीं है कुछ भी सुनते हैं क्या सुना में कोई गलत फहमी इससे पैदा होती है या कोई भड़कानी काम करते है ऐसा कुछ भी नहीं है सके आपका कर दिधिड के बारे में सुनना अप लोगोंने कैसे देख रहे हैं मिल्फिक कि आ longitud can तो प्रधान मंतरी नरेन मोधी कह रहे हैं कि एक घर में दो कानून नहीं होने चाहिए तो इसको कैसे देखते हैं आप लोग लेकिन जब वो ये कहते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल को जिसकी आप चर्चा भी कर रहे थे यूनिफॉर्म सिविल कोड पे मुसलिम समुदाय को में गलत फैमी फैलाने का काम उन्हें भरकाने का काम विपक्च की पार्टियां करती हैं आप लोग इसे समुदाय के लोग हैं कैसे देख रहे हैं क्या ऐसा होता है नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई हमें नहीं भरका रहा, ना कोई अंदा है, वो सब समझके सोच समझके कह रहा है, और बिल्कुल सही है कि ये अच्छा नहीं हो रहा है, आप किसी जे मजब में इंटर्फिया कर रहा है, ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि क्या चाहते हैं तो हमारे सब बढ़े ठाटे हैं वो हम काते हैं अरह यूसीसी नहीं होना चाहिए आप यह मानते हैं अपका नम आप मुहमाद आविल मुहमाद साहब यूनिफॉर्म सिविल कोड एक देश एक कानून की चर्चा हो रही है आपने कुछ सुना है इस बारे मैं नहीं है कुछ नह सहाब बढ़े जाता है इस मसलत पर उनिफर्म सिविल कोड पर विपक्ष की पार्टी पर अरूप लग沒有 लेकिन होना नहीं है जोगे समीदान चलना है उसी हिसाब से सब होना चाहिए नहीं होना चाहिए यह सही है प्रधान मंत्री जब कहते है कि कुछ पार्टियां आप लो तो आप लोग नहीं चाहते कि यह कानून है जी जी यह नहीं चाहते हैं अरका नम आलम आलम जी उनिफॉर्म सिविल कोड की चर्चा चलिए आप लोग को जनकारी है नो एक देश एक कानून जी से कह रहे हैं कि यूसी सी पे मुस्लिम समुदाय को विपक्स की पार्टिया भड़काते हैं इसलिए हम आपकी राय जानना चाहते हैं आपका नम राशिद जी उनिफॉर्म सिविल कोड की बहुत चर्चा है आप जामा मच्जिद इलाके में रहते हैं आपने सुना है और क्या सुना है देखो यह तो कानून गलत है कानून हर मदब के एसाब से होना चाहिए लेकिन यह जो सब एक मिला के एक कर देंगे तो ऐसे कानून ही तो जबले होंगे भी लेकिन प्रधान मंत्री कहते हैं कि मुस्लिम समुधाय को बर्गलाने का काम भड़काने का काम विपक्च के दल करते हैं काम तो सभी करना मुसल्मान तो सब के नाम पर मुसल्मान चलो जो मुसल्मान का नाम लेता है वही तरक्की पा जाता है जो मुसल्मान का नाम लेता है वोई तरक्किबागिया जैसे सारी पार्टियां हिंदुस्तान की सारी पार्टियां मुसलमान पर हाथ रखा और काम्यावी की सिलें पकड़ ली ऐसा आप सोचते हैं ऐसा नहीं यह सोचना तो बहुत दूर है ऐसे ही होता है आपका नम मेरा नम अतिकुर रह्मान रह्मान साब उनिफॉर्म सिविल कोट के बारे में सुना है बिल्कुल सुना है क्या सुना है क्या समझते हैं सर यह जो है यह पार्टिकल यह जस लाए कि जिसे कहना चाहिए के लास्ट ये चल रहा है और इसके बाद इतना हो आने यह दस साल पहले भी यह आवाद उठाई गई थी आज इनके पास कोई मुद्धा बचा नहीं है ग्राफ पारडिकली इनका गिरता जा रहा है इसके गौडिक उन्होंने तो अब एक नहीं चीज़ एक नया इशू इसको उन्होंने अरेस किया है हमारे प्राइम निस्टर साब बहुत समझदार हैं बहुत जादा समझदार हैं और जैसे के नौ साल में उन्होंने सिर्फ दोई कुश्चन लिया वो भी अमरीका जाके तो यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट के बारे में वो कहते हैं कि एक घर में दो कानून नहीं होना चाहिए हमारे हैं विपता हैं कि हमारे हैमारे जी आपका मनिपूर के इंदर 3060 क्यों था द्र जब हमारे हैं सारी चीजिये सारी देह हुई है तो पहले कमीशन पर प्ड़ लें परमशन परिया निस्टर याएक पनने को पढ़ जाए तो फिर बात दो, लेकिन वो कहते हैं कि इस मसले पे बहुआ को भरकाने का काम करते हैं, वी पच्च की पटी हैं, देखिए हैं, आप कोई भी कानून मना दिया हम नहीं मानेंगे, हम अपनी शरीयत को नहीं छोड़ सकते हैं, जो हमारे मजभी मामले हैं, उनको हम अपने कानू के इसाफ से मानेंगे, हम नहीं मानेंगे उसको इंडिया के कानून से, हमको अपना इंडिया का कानून मानेंगे जो सिविल लाइफ है, लेकिन मजभी लाइफ में हम इंडिया कानून नहीं मानेंगे, वो हम मानेंगे अपनी शरीयत का कानून, बज्जश, अब धार्मिक मामल कि आप लोग को भी पर्च की पाटियां भड़काती हैं हमारे वह कोई नहीं बढ़काती हैं कि अमक्या समझदार नहीं है अनाज अग्ले साल इलेक्शन है अब इलेक्शन आ रहा है तो सब पार्टी अपने जोड़ोड़ों में लगी हुए और रूलिंग पार्टी जो हमारी है भारती जन्ता पार्टी उसको लगता है कि अब उनके पास एक यही आखरी मुद्दा बचा है इसको लाके हम समाच को बाटके और अपना उल्लू सिधा करेंगे और हुकूमत बना लیںगे लेकिन अभी आपने का हिंदू-मुस्लिम अब नहीं चल रहा है हो गया हिन्दू-मुस्लिम का लिए अच्ट नहीं चल रह लहा है आज सौ रुबे कि टिमाडर विख रहा है तक ही स सब्सक्राइब करें तो आज तक प्राइमिस्तर ने करा कुछ साथ दिन से जल रहा है साथ दिन एक सो तीस लोग मर चुके हैं हिंदुस्तान के मनीपूर के अधारों लोग भेगा रहे हैं कैम्पों के अंदर हैं आप और कुछ कहना चाह रहे हैं मतलब हिंदु मुस्लिम नहीं चल रहा है जी आप कुछ कर दो हतम हुई है जब से पहले तो आज हमारा तहवार का वक्त है इद है सबसे पहले हम अपने सब भारत वासियों को सब हिंदुस्तान वासियों को इद की बहुत-बहुत मुबारक बात देना चाहते हैं और उसके बा और यह क्या इसको बोलते हैं लेकिन आप कहरें कि भारतियों चंता पार्टी को बहुत सारी ऐसी पार्टी हैं जो आज की तारिक में भी पच्छ में हैं चाहे आम आदमी पार्टी हो शुसेना उद्धो ठाकरे हो जेडी यू हो वो लोग ने संधान्तिक तौर पर मानते कि ह लेकिन उन्होंने साथ में ये भी काया कि पहले आप सारे समाजों से बैटके डिबेट कीजीए इस इसे मी gen नहीं करेंगे आप सारी पुद्धी जीजियों से मिलके बात नहीं करेंगे और आप ये डिकलेर कर देंगे कि हम ये कर रहे तो अपने अभी एक हंदूलन चुरू होगा आप क्या करेंगे सबसे बड़ी बात ये है कि अभी तक जतने हम जानते हैं जो हमारा सम्विधान है बा पचास सौ किलो मिटर के बाद जबान बदल जाती है कल्चर बदल जाता है तो आप ये कैसे सोच सकते हैं कि हम 140 करोड आदमियों को एक ही लकड़ी से हाथ देंगे और एक ही बात मानने के लिए मजबूर कर देंगे आखरी में और में ये कहना चाहूँगा कि हम तो ये नही इसे कानून की बात है यो सिर्थी हिंदु धर्म को ठोपने के बात है आप पूरे हिंदुस्तान को किसे एक कर सकते हैं आप समझतेग ही कोशिच करें इस बात ये पॉलिटिकल एजंड़ा है क्योंकि ये अलेक्शन यह रहे हैं। क्या है उसका जवाब देंगे नया ड्राप जो पेश करेंगे उसके बात देखो मोधी जी क्या लेकर रहेंगे उसके बात पता चलेगा। लेकिन आप लोगों किया सुनाया अभी कानून के बार में क्या जानते हैं। मैं तो यह जानता हूँ जी हमारे अंबेडगर जी ने जो खानून मनाया था हिंदुस्तान को एक करने के लिए बहुत बढ़िया था और वह रहना चाहिए और उनिफॉम जो नया कानून आ रहा वो नहीं होना चाहिए पीम कहते हैं कि आप लोगो भढ़काने का काम विपच्छ की पार्टिया करती है अरे कोई भढ़काने वाली बात ने कोई भी आज के टायम इतना ना समझ नहीं है कोई अपना मजहब को किसी पर ठोकता नहीं है तो इसलिए जो अपना मजहब जिसका जो मजभ है उसको चलने एक सान न्य सब को करना चाहिए एक ही डंडे से सब को नहीं हांखना चाहिए। आपक़ नام? मेरा नाम है सुल्टान है। सुल्टान जी अपने अनिया सुना है रखे में सुना है। जो है सिर्विल कोट उसके बारे में सुना है कि । वो जो आएगा, वो जो जो जूल है उसके बारे में कि जो मधहभ के सब बराबर हो जाएंगे यह सुनाएंगे जो इसमें अगर सब मधहभ के लोग बराबर होता है तो क्या दिक्कत हो सकती आपको? ये तो हर मधब वाले को दिक्कत होगी, ये जिरिफ मौमदन को नहीं होगी, ये हर मुस्लिम मतला हर मतला इंडिया में जितने भी हैं, जितने भी मधब के लोग हैं, उसब को दिक्कत होगी, कोई अपने तरीके से शादी नहीं कर सकता, आपने तरीके से रह नहीं सकता, जो भ एक देश एक कानून जी हाँ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के अगुआई वाली सरकार जल्द ही इस तरीके के कानून लाने जारी हाला कि इसका विरोध भी देश में हो रहा है लेकिन बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टियों ने अपना समर्थन भी दिया है तमाम लोग इसक मोधी सरकार जल्द ही लाने जारी है क्या कहना चाहिए सर मेरा यह मानना है कि अब इट्स हाई टाइम तो हाव उससी नाव बिकरस आर्टिकल 44 अब डीपेस पेट सेल्फ क्लिरली मेंशिंस अट स्टेट शुद इंपावर तो इंप्लिमेंट उससी तो एफिल इस स्टेप इ भी हम सब एक हैं और जब हम एक हैं ही तो क्या नहीं होना चाहिए कि सिर्फ एक ही कानून हम सब पर लागू हो तो यह एक राइट डिरेक्शन में स्टेप है जहां हम यूनिटी को लेकी आएंगे as per the constitution and as per the law यह भी कहा जा रहा है कि यह जो कानून है वो महिलाओं के लिए और लड़कियों के लिए सबसे ज़्यादा फायदे मन उनके support करने वाला कानून मुझे ऐसा लगता है कि महीलाओ के लिए अभी जो देश में कानूने आ रही है जिससे हमें महीलाओ के लिए काफी अच्छा हो रहा है और उन्हें development के लिए तरफ बढ़ाया जारा है फ्रोशान दिया जारा है जिसके वज़े से मुझे ऐसा लगता है कि काफी जाधा उसका विरोध होगा ही, और मुझे लगता है कि इस विरोध को हमें as positive criticism लेना चाहिए, क्योंकि इतने बड़ी हमारी आबादी है, इसमें अगर हमें कुछ भी लागू करना है, तो उसको चप्पे चप्पे पे, stage stage पे उसका provision देखना चाहिए, उसको देखना चाहिए, तो ये विरोध क्या अच्छा विरोध है या बुरा विरोध है, इसकी जाच करके हमें और बहतर कानू निकाल, क्या नाम आपका? इशिका. क्या मानती है ये जो सरकार कानू लाने जा रही है, सही कदम मानती है? जी बिलकुल, जिसे कोई भी law आता है, तो वो एक समान होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए, कि वो एक religion को फाइदा कर रहा है और दूसरे religion को नहीं कर रहा है, तो अगर कोई ऐसा law आ रहा है, जो सब के लिए बराबर है, तो वो बिलकुल आना चाहिए. अब बताए. मेरा मानना है कि जिस टाइम पर हमारा कानून बनाता, वो उस समय को देख नहीं कर सकते, इसके इसाफ से मलब जैसे different cultures है, different societies है, उनका खुद का अलग-अलग सब का culture है, तो एक law सब के उपर ये कुछ ज्यादा हमारी जो हमारी सोच यूनिटी इन डावसेटी उस पे शायद presentation उठाता है सो. आपका नाम क्या है? हर्ष. बताएं कि क्या मानते हैं जो सरकार कानू लाने जा रही है? बतार नहीं मिल पाएंगे, इसलिए बहुत जरूरी है परसनल लॉज का यूसेटी लागू होना. हम लास्ट स्टेज का बात करते हैं बट उसके प्रोसेस में जो चीज है, वो चीज हम नहीं बात करते हैं, समान हम कानून का बात कर रहे हैं. पर सबसे पहले अगर कोडिफाइड नहीं होगा, हम उसके चीजों को नहीं समझेंगे, हम उसके चीजों को अनकंस्टिटूशन नहीं करेंगे. जिसे 2017 में किया गया, ट्रिपल तला को, तो उस तरीके से बहुत सारी चीज अभी बाकी है, हम एकदम से वहां नहीं पहुच सकते हैं, इसके प्रोसेस में बहुत सारी चीजे हैं, जिसको हम ध्यान देने की जोड़ा था ना, सरकार की स्टप कैसा मानते हैं? सरी सरकार के स्टप काफी अच्छा है, जैसे कि स्टेंप अगर हम देखें, यूसीसी दे से कहाता है, उन्यूफार्म सिबिल कोड, उन्यूफार्मटी यह लाता है, अभी देखें तो हिंदू मरीज एक 95, मुस्लिम मरीज यह अलाग अला हो रहा है, कहीं ना कहीं यह फंडम को चलाना और फिफ्ट नंबर पर लेके जाना है, वर्ट्स लार्जस इकॉनमी में, बहुत बड़ी बात है, और जैसे हमने देखा, यूसी कबिनेट में, कैसे उन लोग को स्टेंडिंग ओविशन इतनी टाइमस दिया गया था, शायद 70 प्लस टाइमस दिया गया था, तो बहुत बड़ी बात है, इंडियन प्राउड फील होता है, काफी ज़्याद अगर अमेरिकन से ऐसा फील कराते हैं, तो